नमस्कार दोस्तो मैं इंशुल मैं आप सभी का अपने चैनल टेकेट नार्गेट पर स्वागत रता हूँ दोस्तो आज की वीडियो में आप सभी को काफी बड़ी हाइरिंग का अपडेट देने वाला हूँ हाँ दोस्तो विप्रो ने एक बार फिर से एक और हाइरिंग बताने वाला हूँ क्योंकि दोस्तो पैकेज आपको 10 LPA तक मिल सकता है साथ मेरी एक रिक्वेस्ट यार हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा क्योंकि हम अपने चैनल पर डेली बेसे पर आपको ऐसे ही अपडेट देते रहते हैं और आपको जल्दी अल्दी हमारे थन पट जल्द दूर यी अधरेविस्टेफस न फ formally बेटेकर बिलते हैं तो दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल ऐकोन भी प्राइस कर दीजेगा तो दो दूस्तो विप्रोअ बडिया ए चुकिवाब ये स्टार हैरिंग है क्या स्टार हैर इस Śार है इ दोस्तों अगर मैं आपको in short बताऊ ना तो अगर इन्होंने अच्छे students की बात किये तो hiring भी दोस्तों अच्छे level पर होगी हम मैं दोस्तों आपको eligibility criteria बता देता हूं 60% होने वाला है दोस्तों 10th and 12th में 60 GPA और 60% दोस्तों graduation में भी होने वाला है बागी दोस्तों maximum one active backlog is allowed till the interview और दोस्तों अगर हम branches की बात करते हैं तो CSIT circuital mechanical branch allied and integrated यहां दोस्तों civil branch eligible नहीं होने वाली है 2022 batch eligible है तीन साल का gap दोस्तों allowed होने वाला है no gap allowed in graduation period graduation should be completed within 4 years तो दोस्तों आपकी graduation 4 साल में complete होनी चाहिए है बी पीटे compulsory degree 5 year integrated courses भी दोस्तों allowed होने वाले है evaluation process आट सेलेक्शन प्रोसीसर की बात करते हैं तो दोस्तों पहले आपको यह आपना registration करना है assessment के बारे में बताने वाला हूँ business discussion letter of intent and open letter और एक चीज में आप सभी को update कर देता हूँ दोस्तों यहां कोई भी last date mention नहीं कर रखिये means registration कभी भी close हो सकते हैं तो मेरी एक request है जैसे यह पूरी वीडियो देख लो इसमें जल्दी apply कर दीजेगा किसी भी बाग की wait नहीं कर दीए कि sir हम तो last date तक apply करेंगे ऐसा नहों बागी बच्चों पर mail आजाए जो सबसे पहले register करते तो please आप सबसे पहले register कर दीजेगा साथ ही साथ यार जो विप्रो की second phase की जो hiring आईए इसमें यार इन्होंने 10th और 12th की percentage mention कर रही है जैसा की आप देख सकते हो साथ यहां last date भी mention है बड़ दोस्तों जो star hiring आई है इसमें कुछ भी mention नहीं कर रहा package की बाग करता हूँ दोस्तो 10 LPA के साथ 1 lakh retention bonus भी मिलने वाला है that will be paid after your one year completion and merge to OCTC after one year designation दोसो project engineer है जो की बिलकुल same है पर दोस्तों अगर आप band की बात करते हो तो दोस्तों सीधा आपको band B1 मिलने वाले है service agreement दोस्तों कुछ भी नहीं है सबसे अच्छी बात यह है पर दोस्तों आप male practice कुछ भी allowed नहीं होने वाली during your online assessment और दोस्तों online assessment की difficulty अच्छी कासी होने वाली है अगर आप सोचरों की assessment आपका easy होने वाला है विप्रो इलाइट की तरह तो दोस्तों ऐसा कुछ नहीं होने वाला है बात करते हैं दोस्तों कैसे register करना है तो दोस्तों simply register now पर click करिएगा आप यह वाली टैप पर आ जाओगे तो दोस्तों यह hiring सिर्फ और सिर्फ 2022 के लिए है अगर दोस्तों यह video 2021-20 देख रहे हैं तो दोस्तों आप विप्रो की इलाइटी second phase hiring में apply कर सकते हो जिसका link दोस्तो आपको description में मिलने वाला है तो दोस्तों simply आपको start registering पर click करना है यहां दोस्तों हम अपनी email id डाल देता हूँ मैं और email id दोस्तों डालते हैं हम next पर click करने वाले है register and apply पर तो दोस्तों यहां आपको 6-7 column से यह आपको fill करना है basic details, contact details, current most recent education, previous education, internship and work experience, profile photo and documents, apply for job openings और दोस्तों colleges की बाता हूँ कोई भी college type कर लीजेगा, गल गोटिया से start करते हैं दोस्तों, allowed गल गोटिया आ गया, GL बजाज देख लेते हैं दोस्तों, GL बजाज भी आ गया है दोस्तों, almost GLA भी आ चुका है, दोस्तों तो almost सारे colleges eligible होने वाले हैं, अगर आपका college eligible ना हो तो please इससे भी check क कर लीजेगा, अगर आपको college का नाम से check नहीं हो रहा हो, बागी दोस्तों, मैं आपको इसके selection procedure as well as in-depth online test pattern के बारे में भी बता देता हूँ, selection procedure में register करना है, फिर online assessment है, फिर business discussion round, जो कि दोस्तों, जिसमें आपसे technical plus HR interview questions पूचे जाते हैं, assessment के दोस्तों, exam pattern की बात करता 48 minutes का दोस्तों, यह test आप सभी का होने वाला है, और दोस्तों, difficulty थोड़ी सी high, थोड़ी सी high दोस्तों, यह आपको देखने को मिल सकती है, ऐसे writing round होने वाला है, जो कि 20 split का है, और दोस्तों, programming round, जिस पे दोस्तों, most probably आपको एक question easy बिलने वाला है, एक question दोस्तों, थोड़ा साथ difficult हो सकता है, languages दोस्तों, आप Java, C, C++, Python या अलाउट कर सकते हो, और दोस्तों, अगर आप जैसे ही assessment cross कर लेते हो, फिर दोस्तों, आपका basis discussion round है, जिस पे दोस्तों, आप से technical as well as HR interview questions पूचे जाते हैं, तो मेरी एक request यार, इस पर जरूर एंडूल करिए और दोस्तों, ज 11 LPA तक का package दोस्तों, आप यहां से ले सकते हो, तो मेरी एक request यार, apply जैसे ही कर दो, please comment section में भी हमें जरूर अपडेट कीजेगा, तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही में जल्दी मिलता हूँ, अपनी नई वीडियो में, अपने नए टेक अपडेट के साथ, जब तक के लि झाल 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 झाल